Hello everyone, welcome to my channel. So guys, आज की वीडियो में हम सीखेंगे डिज़ाइनर पाकिस्तानी Organza Kurti की कटिंग stitching लाइनिंग के साथ। तो ये एक थ्री पीस सूट है जो कि पाकिस्तानी स्टाइल में है। कुर्ती जो है लॉन्ग स्टाइल में है और इसके ऊपर ये स्ट्रेट पैंट है। तो स्ट्रेट पैंट में भी हमने लाइनिंग बनाई है। अगर आप इस पैंट की कटिंग stitching वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मेरे सेकंड चैनल ज़ैदी ट्रेंडी फैशन पर देख सकते हैं, या फिर पैंट की जो वीडियो का लिंक है वो मैं इसी वीडियो के first pin comment, description box और एंड स्क्रीन पर दे दूंगी, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं इस कुर्ती की। तो ये जो कुर्ती है काफ़ी हैवी वर्क है और इसके साथ जो दुपट्टा है वो भी काफ़ी हैवी वर्क में है। सो इस तरह की कुर्ती आप घर पर कैसे बना सकते हैं ये वीडियो देखकर आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर जो है वो मार्केट से थ्री पीस जो है वो कुछ इस तरह से मिलेगा। ये कुर्ती का मटेरियल है, ये देख सकते हैं आप, काफ़ी हैवी वर्क में है और ये इसका जो फैब्रिक है वो मैं पहले ही बता चुकी हूँ, Organza fabric में है। और दुपट्टा भी बिल्कुल रेडी टू वेयर है, इस तरह से मार्केट से ही मिलेगा। तो काफ़ी ब्यूटीफुल सा पीस है हमारा ये। अब दुपट्टे को हम साइड में रखेंगे और ये जो इसकी हमने लाइनिंग ली है ये कॉटन फैब्रिक में ली है, यानी दो मीटर लाइनिंग हमने अलग से ली है। जो इसका थ्री पीस था यानी जिससे हमने बॉटम बनाया था वो इतना नहीं था कि हम कुर्ती के साथ भी लगाएं। तो कुर्ती जो है वो देख सकते हैं दो स्लीव है और ये फ्रंट का पार्ट है जिसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी है। तो जो एम्ब्रॉयडरी है वो आप देख सकते हैं, इसके ऊपर सीक्वेंस वर्क है, बीड्स वर्क है, स्टोन और दबका वर्क भी है, जरी वर्क भी है। तो काफ़ी बारीकी से काम हुआ हुआ है और बहुत ही जो इसका लुक है वो बहुत ही ब्यूटीफुल है। अब कुर्ती कट करने के लिए जो है हम कपड़े को इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये देखिए इसकी जो लंबाई है वो देख लेंगे, कुर्ती की जो लंबाई है हमें कितनी तैयार चाहिए। तो जो इसका दामन है वो ऑलरेडी तैयार है, तो नीचे दामन से फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं है। बस लेंथ में आपको शोल्डर से एक्स्ट्रा जितना भी फोल्ड करना होता है उसके लिए एक्स्ट्रा लेना होगा। तो तैयार लंबाई में आधा से पौन इंच एक्स्ट्रा लीजिए और मार्क कर लीजिए। इसके बाद जितनी भी हमारी ये वर्क है उसी के अकॉर्डिंग मैंने कपड़े को फोल्ड कर लिया है। ये देखिए अब जो बैक वाला पार्ट है इसके साथ जॉइंट है, तो यहाँ से फ्रंट की चौड़ाई लेते हुए बैक पार्ट को इसके ऊपर इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से, तो इसके ऊपर हमारा बैक पार्ट आ जाएगा और यहाँ से हमारी कुर्ती की लंबाई है। जो बैक पार्ट है वो मैंने नीचे की तरफ से एक्स्ट्रा निकाल दिया है, यानी कुर्ती की जितनी भी तैयार लंबाई चाहिए उससे जितना भी एक्स्ट्रा हो रहा था वो मैंने प्लेन वाला जो फैब्रिक है ऊपर से नीचे की तरफ निकाल दिया है। अब कपड़े को इस तरह से अच्छे से सेट कर लेंगे। तो यहाँ से हमने कढ़ाई को बराबर मिलाते हुए रखना है, यानी फ्रंट का जो डिज़ाइन है वो मैच करते हुए हमने हाफ में फोल्ड करना है। अब देखिए जो इसकी लाइनिंग है वो हमने कट करनी है। तो कुर्ती की रेडी लेंथ से डेढ़ से दो इंच आप लाइनिंग कम ले लीजिए, जितनी भी आपको यहाँ पर लाइनिंग लगानी है। तो दो मीटर के अराउंड हमने लाइनिंग को फोल्ड कर लिया है ऐसे करके, और इसकी चौड़ाई अपने हिप के अकॉर्डिंग ली है। तो कपड़ा हमारा लाइनिंग का फोर फोल्ड है।
और इसको अब हमने बंद वाली साइड से अच्छे से बराबर मिलाकर रखना है इस साइड से। सो गाइज़ आप इसकी लाइनिंग अलग भी कट कर सकते हैं, बट मैं हमेशा अस्तर वाला जो सूट है वो एक साथ इसी तरह से कट करती हूँ। मेन फैब्रिक में नीचे रख लेती हूँ, लाइनिंग ऊपर रख लेती हूँ और बस ध्यान रखती हूँ कपड़ा बराबर मिलकर आए। और इसकी जो चौड़ाई है वो हम अपने हिप या फिर बस्ट से दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। तो हिप का fourth part plus two inch करके कपड़ा हमने इस तरह से लिया है। आगे की तरफ आप देख सकते हैं इसमें आगे भी काफ़ी कपड़ा है, यानी ये डबल ट्रिपल एक्सल साइज़ के लिए कुर्ती आराम से बन जाएगी। अस्तर की लंबाई कुर्ती की लंबाई से दो से तीन इंच हमने कम रखना है, तो लंबाई में मैंने तीन इंच कम लिया है अस्तर। इसके बाद हमने अब मार्किंग करनी है, तो यहाँ से हम शोल्डर का हाफ लेंगे, तो जितना भी है शोल्डर का हाफ मार्क कर लेना है। मैंने सेवन इंच मार्क किया है। इसके बाद नेक की विड्थ मार्क कर लेंगे, तो यहाँ से मैं तीन इंच मार्क कर रही हूँ और आधा इंच पर हम कंधी डाउन कर देंगे इस तरह से। अब इस मार्क से नीचे की तरफ आर्म होल की लेंथ लेंगे, तो आर्म होल की लेंथ मैं साढ़े छः इंच लेकर इस तरह से मिला दूंगी ऐसे करके। इसके बाद हमने यहाँ से बस्ट का फोर्थ पार्ट मार्क करना है, तो अगर आप इंची टेप से ले रहे हैं तो फोर्थ पार्ट में हाफ इंच मिलाइए, या फिर कुर्ती से ले रहे हैं तो कुर्ती का हाफ यहाँ पर मार्क करना है। तो मैंने साढ़े नौ इंच मार्क किया है। अब फ्री हैंड से बैक आर्म होल की शेप देंगे और आधा से पौन इंच अंदर की तरफ हमने फ्रंट आर्म होल की शेप देनी है इस तरह से। इसके बाद हमने बस्ट से वेस्ट की लेंथ लेनी है, तो यहाँ पर मैं बस्ट से वेस्ट की जो गैप है वो सात इंच लूँगी और हिप लाइन जो है वो मैंने बारह इंच पर ली है। इसके बाद हमने वेस्ट का fourth part plus half inch mark करना है, तो मैं बॉडी से मेजरमेंट लेकर मार्क कर रही हूँ और इसी तरह से हिप का fourth part plus half inch लेकर मार्क कर लेना है। अब इन तीनों मार्क को हमने इस तरह से मिला देना है। इसके बाद जितना हमने हिप लिया है उससे आधा इंच एक्स्ट्रा मैं यहाँ पर दामन की चौड़ाई लूँगी। अब दामन से हिप को हमने इंची टेप इस तरह से तिरछा रखकर मिला देना है ऐसे करके। उसके बाद हम इसमें मार्जिन ऐड कर लेंगे, तो मार्जिन आप डेढ़ इंच दो इंच जो लेना चाहते हैं वो ऐड करके ये तीनों मार्क फिर मिला देना है। सो इस तरह से ये हमारा जो मार्जिन है वो ऐड हो गया है। नीचे की तरफ हमारा डेढ़ इंच आएगा और यहाँ आप देख सकते हैं जो बैक वाला पार्ट है वो मैंने तीन इंच एक्स्ट्रा लिया है और अब इसकी इस तरह से कटिंग कर लेनी है। तो कटिंग हो गई है। आगे की तरफ हमारी ये स्लीव है। इसके बाद हमने इसकी जो हिप लाइन है वो नॉचेस लगा लेने हैं, साथ में जो हमारी बस्ट लाइन है ये वाली फिटिंग की यहाँ पर नॉचेस लगा लेने हैं। इसके बाद जो हमारा ये दामन फोल्ड होगा लाइनिंग का उसमें मार्क कर लेंगे और जो बैक दामन हमारा फोल्ड होगा जो हमने तीन इंच एक्स्ट्रा लिया है वो भी हमने नॉचेस लगा लेने हैं। अब इसमें से हम एक पार्ट लाइनिंग का निकाल देंगे और ये हमारा बैक वाला पार्ट है कुर्ती का, इसको भी हमने निकाल देना है। तो देखिए ये बैक वाला जो पार्ट है बिल्कुल प्लेन है। अब फ्रंट वाला जो पार्ट है वो हमने दोबारा से इस तरह से मिलाकर रखना है और आर्म होल की एक्स्ट्रा कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ से आर्म होल की कटिंग हमने इस तरह से कर लेनी है। इसके बाद ये जो पार्ट है हमारा फ्रंट वाला, इसमें हमने फिटिंग की मार्किंग की है एक साइड में। अब ये वाली मार्किंग को हमने दूसरी तरफ साइड में ले लेना है इस तरह से डैप डैप करके।
और उसके बाद वो साइड में हमने मार्क को डार्क कर लेना है। सो ये जो मार्किंग है फिटिंग की, ये दोनों साइड में आ जाएगी और ये जो मार्किंग है ये हमारी फ्रंट पार्ट में रहेगी जिस पर हम सिलाई करेंगे। अब हमने इनके जो दामन है वो फोल्ड कर लेने हैं। तो ये लाइनिंग का दामन अलग फोल्ड करेंगे। उसके बाद हमने इसके ऊपर ये जो हमारी ऑर्गेन्जा पार्ट है, कुर्ती का फ्रंट पार्ट, वो रखना है। तो लाइनिंग का पहले हम दामन फोल्ड कर देंगे, उसके बाद ही हमने ये पार्ट रखना है। और अब हमने इसको चारों तरफ से सिलाई लगा देनी है ताकि ये एक दूसरे के साथ सिक्योर हो जाए। फ्रंट का जो दामन है वो हमारा तैयार है बिल्कुल, तो उसको फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं होगी। बस अब हमने इनको दामन को फोल्ड करके यहाँ से सिलाई लगा देनी है। एंड बिल्कुल इसी तरह से हम अपना बैक वाला पार्ट भी रेडी कर लेंगे, यानी दामन फोल्ड करके। तो बैक के जो दोनों दामन हैं वो फोल्ड करने हैं। अब ये है हमारी स्लीव का फैब्रिक। तो देखिए स्लीव का जो फैब्रिक है कुछ इस तरह से है। इसकी जो आर्म होल की चौड़ाई है वो बराबर नहीं है, यानी कम पड़ेगी। तो उसके लिए हमने आगे से जो कलियां हैं वो ऐड करनी है ताकि आर्म होल की चौड़ाई बढ़ जाए। तो यहाँ से जो स्लीव की लेंथ है वो देख लेंगे कितनी रखनी है एंड स्लीव की जो एम्ब्रॉयडरी है वो मिलाते हुए हमने लेंथ लेनी है। तो 19 इंच लेंथ आई है। अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। ऊपर वाली जो स्लीव है यहाँ पर मैंने लगभग एक इंच फैब्रिक छोड़ा है नीचे फोल्ड करने के लिए। इस तरह से अब दोनों स्लीव को एक दूसरे के ऊपर रख लेंगे। दोनों की राइट साइड मैंने अंदर रखी है, रॉन्ग साइड बाहर की तरफ। अब जो इनका वर्क है वो एक दूसरे के साथ मैच करते हुए अच्छे से हमने यहाँ से लेंथ कट कर लेनी है और उसके बाद अब हम इसको फोर फोल्ड कर लेंगे। अगर आप स्मॉल साइज़ के लिए बना रहे हैं तो आपको एक्स्ट्रा ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, इतने में आपका आर्म होल ठीक बन जाएगा। बट बड़े साइज़ के लिए हमें थोड़ा बढ़ाना पड़ेगा, इसलिए इस साइड से जितना भी अनइक्वल फैब्रिक है इसको कट करके हमने सीधा कर देना है। अब यहीं से हमने आर्म होल की चौड़ाई बढ़ाने के लिए जॉइंट लगाना है, जिसके लिए कुर्ती में से जो साइड से हमारा फैब्रिक बचा था उसको मैं ले लूँगी। अब उसको हमने लेंथ में डबल फोल्ड करना है इस तरह से। ये देखिए जिस तरह से कटिंग निकली थी। उसके बाद हम इसको फोर फोल्ड कर लेंगे। जितनी भी लंबाई में हमने जॉइंट डालना है उसके हिसाब से हमने फोर फोल्ड कर लिया है। और अब मैं यहाँ पर पिन लगा लूँगी, क्योंकि Organza fabric कटिंग करते हुए काफ़ी परेशान करता है। तो आधा इंच एक दूसरे के ऊपर हमने चढ़ाते हुए पिन लगा ली है। अब यहाँ से हमने एम्ब्रॉयडरी को मिलाते हुए स्लीव ओपनिंग की मार्किंग करनी है। तो स्लीव ओपनिंग मैंने छः इंच ली है और आर्म होल साढ़े नौ इंच लिया है। अब स्लीव कैप बनाने के लिए यहाँ से हम तीन इंच पर मार्क करेंगे और ऊपर से नीचे के तरफ भी हमने तीन इंच पर मार्क करना है। ये दोनों पॉइंट को मिलाते हुए आर्म होल की शेप दे देंगे। इसके बाद इनर स्लीव की भी मार्किंग कर लेंगे इस तरह से। तो लीजिए मार्किंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये हमारी कटिंग हो गई है। ये देखिए अब यहाँ पर जो है ये हमारे चार जॉइंट हैं जो जिस तरह से कट हुए हैं बस उसी तरह से हमने स्टिच करना है। ये देखिए ये दो स्लीव है हमारी, एक स्लीव में दो जॉइंट आएंगे साइड में। तो ये जो जॉइंट है ये कुछ इस तरह से तिरछे हैं, तो यहाँ रखकर हमने ऐसे करके इनको स्टिच कर देना है। और ऐसे ही हम दूसरी स्लीव में ये जो जॉइंट है ये स्टिच कर देंगे। इसके बाद देखिए कुर्ती को हमने इस तरह से तैयार कर लिया है। लाइनिंग को हमने दामन से फोल्ड कर लिया और उसके बाद यहाँ से हमने सिलाई लगा दी। अब हमने नेक बनाना है, तो नेक को मैंने फैब्रिक के ऊपर इस तरह से पेस्ट कर लिया है। नेक की चौड़ाई मैंने साढ़े पाँच इंच ली है और नेक की जो गहराई है वो साढ़े छः इंच ली है। ये फ्रंट नेक है, तो इसको अब हमने यहाँ रख कर स्टिच कर देना है इस तरह से। इसके बाद अब हमने अपना बैक वाला पार्ट लेना है, तो बैक वाला पार्ट मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए दोनों के दामन फोल्ड करने के बाद हमने इसके एक दूसरे के साथ सिलाई लगाकर सिक्योर कर लिया है। ये कुछ इस तरह से है। अब जिस साइड Organza fabric है उस साइड में हमने बैक नेक बनाना है, यानी बैक नेक को भी मैंने इस तरह से तैयार कर लिया है। नेक की जो चौड़ाई है वो फ्रंट के बराबर है, बट लेंथ वो मैंने एक इंच कम ली है, तो साढ़े पाँच इंच इसकी लेंथ है। अब इसका नेक भी हमने बना लेना है। तो नेक को हमने इस तरह से बनाकर छोटे छोटे कट लगा लिए हैं। अभी नेक को रॉन्ग साइड में टर्न नहीं किया, पहले हम कंधी ज्वाइन करेंगे। तो कंधी ज्वाइन करने के लिए ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट था, इसका नेक बनाकर हमने जो कैनवास पट्टी है वो अंदर की तरफ फोल्ड कर ली है। अब दोनों की राइट साइड अंदर रखेंगे और यहाँ से हमने कंधी ज्वाइन करनी है। तो बैक नेक की जो हमारी पट्टी है वो फ्रंट की तरफ टर्न करते हुए आधा इंच का दबाव लेकर दोनों कंधियों को स्टिच कर देंगे। कंधी स्टिच करने के बाद हमने साइड से फिटिंग लगानी है और इसके जो स्लिट्स है वो फोल्ड कर लेंगे। तो इस पर हम तुरपाई करेंगे। तो लीजिए हमारी कंधी भी जॉइंट हो चुकी है और हमने साइड से फिटिंग लगा दी है। इसके स्लिट्स के ऊपर हमने कच्चा करके सिलाई कर ली है, बाद में हमने तुरपाई करनी है। इसके बाद अब हमने स्लीव लगानी है। तो स्लीव के जो जॉइंट थे वो हमने इस तरह से स्टिच कर लिए हैं। ये देखिए एक स्लीव में दो जॉइंट आए हैं और नीचे से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था मोरी में वो फोल्ड करके मैंने तुरपाई कर ली है। अब स्लीव की हमने अलग फिटिंग लगानी है कुर्ती के आर्म होल के बराबर स्लीव का आर्म होल रखते हुए। उसके बाद हम इसको कुर्ती के साथ अटैच कर लेंगे। आप चाहे तो कंधी ज्वाइन करने के बाद स्लीव लगा लें, इसके बाद साइड से फिटिंग करके स्लीव्स फोल्ड कर लें। सो बस अब मैं इसके दोनों ये स्लीव लगा लूँगी और स्लीव लगाने के बाद हमारी जो कुर्ती है वो तैयार हो जाएगी। ये लीजिए स्लीव लगाने के बाद हमारी कुर्ती तैयार हो गई है और इसकी जो स्लीव है वो कुछ इस तरह से है। मैंने स्लीव के अंदर लाइनिंग नहीं लगाई है, आप चाहें तो स्लीव के अंदर भी लाइनिंग लगा सकते हैं। और इसके जो स्लिट्स हैं उसके ऊपर हमने तुरपाई कर ली है। बैक का जो दामन है उसके ऊपर भी हमने तुरपाई करी है। साथ में जो नेक था हमने नेक के ऊपर भी तुरपाई कर ली है। सो इस तरह से ये हमारा जो सूट है, कुर्ती है वो तैयार हो गई है। एंड इसके साथ हमने ये पैंट बनाई है। ये स्ट्रेट पैंट हमने लाइनिंग के साथ बनाई है, यानी इस पैंट में भी हमने अस्तर लगाया है और इसकी मोरी में ये कुछ इस तरह से डिज़ाइनिंग की है गोटा पट्टी के साथ। और जो कुर्ती का बैक पार्ट यानी जो प्लेन Organza fabric था वो स्लीव के हमने नीचे लगाया है।
तो चार इंच एक्स्ट्रा बढ़ाते हुए हमने ये फैब्रिक लगाया है। ये स्ट्रेट पैंट की कटिंग stitching वीडियो मैं अपने सेकंड चैनल Zedi Tutorials पर पोस्ट कर चुकी हूँ। लिंक आपको इसी वीडियो के first pin comment, description box और एंड स्क्रीन पर मिल जाएगा, या फिर आप वीडियो देखते देखते यहाँ तक आ गए हैं तो आप डायरेक्ट पैंट की वीडियो का लिंक यहीं से देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ कर वीडियो कंप्लीट होती है। एंड ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में अपनी सिटी का नाम और अपना नाम ज़रूर लिखें। Thanks for watching this video.